हेलो स्टेंट्स, आज मैं आपको मैंसुलेशन चेप्टर क्लास एट एक्ससाइज 11.3 एंसे आटी बुक की कोशन नमबर एट बता रहे हूं ठीक है यहाँ पर दे रखा दर लेटरल सर्फेस एरिया फे हॉलो स्लेंडर इस 4224 संटीमेटर स्कॉर इस कट एलोंग इस हाइट एंड फॉर्म ए रेक्टंगुलर शीट ओफ दा विट्स 33 संटीमेटर फाइंड दा पैरिमीटर ओफ दा रेक्टंगुलर शीट ठीक है देखो वैसे तो मैंने यहाँ पर डाइग्राम बना दिया है हेरा यह स्लेंडर है ठीक है अगर हम इस स्लेंडर को खोल दें तो क्या बन जाएगी एक रेक्टंगुलर शीट बन जाएगी ठीक है इसका हमें काउट सर्फेस एरिया दे रखा है यह लेटरल बोलो है काउट बोलो सेम ठीक है यह दे अगर मैं इस पेपर को खोल दू तो कैसी बन रही है रेक्टंगुलर शीट बन रही है न तो ऐसी तुमारा यहां पर रही मैंने जो डाइग्रम बनाने कोशिश करिए ठीक है तो कर सर्फेस एरिया तो उसने तुमें कितना दे रखा है 4224 इक्वल्स टू एरिया फ्रेक्टंगुलर शीट क्या होगा एल इंटू भी है न तो 4224 इस इकल टू एल एल तो हमें निकालना पड़ेगा प्रेथ उसने हमें दे दिये कितनी 33 संटीमीटर तो मैंने यहां पर लिए 33 संटीमीटर में दे रखे मीटर में दे रखे होगे यहां पर है संटीमीटर अच्छा यह भी संटीमीटर में है सौरी यह संटीमीटर स्कॉयर है यह भी संटीमीटर ठीक है दोनों ही संटीमीटर है यह संटीमीटर संटीमीटर अब क् हम length is equal to 4224 upon 33 इससे इसको हम divide करेंगे तो करके देख लेते हैं यहां पर 33 से 4224 को तो यह 1 जा 33 12 से 3 गया तो कितना बच गया 9 और यहां पर हो गया 2 और 2 जा 2 3 जा 6 2 3 जा 6 12 से 6 गया तो 6 8 से 6 गया तो 2 ब्रिंग डाउन 4 एट जा करके देखते हैं 8 3 जा 24 तो कह रही हूं 8 3 जा 24 और 26 तो यह हो गया हमारी length कितनी निकल के आ गई 128 cm ठीक है अब perimeter of sheet क्या हो गया 2 into L plus B हमाई पास तो अब सब कुछ है ना length कितनी निकाली है 128 और breath हमें कितनी दे रखे 33 cm is equal to 2 into इसको add कर दो 8 और 2 कितने 8 और 3 11 1 carry over 4 और 2 6 161 इसको 2 बंजा टो 26 जा 12 और 2 बंजा 2 और 1 3 इतना centimeter perimeter of the sheet अगर आपको question पसंदा रहा है please like share subscribe जरू करें